Hello friends, good evening. मैं शिवम कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanXp में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंप्यूटर के फिर से टॉप 25 क्वेश्चंस कवर करेंगे और ये इस सीरीज़ का पार्ट 23 है। इससे पहले हमने 22 पार्ट्स कंप्लीट कर लिए हुए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस होते हैं जो आपकी NTPC, UPPCL, SSC, SSC, C G L, C H S L सभी में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग वीडियो को वो भी देखिए और हमारे सपोर्ट के लिए वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि इतना सपोर्ट आप लोग ज़रूर कीजिए, इसमें कंजूसी ना किया करिए, है ना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं और इसका पीडीएफ ही हम आपको प्रोवाइड करते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी का ही हर क्लास का आपको PDF free of cost provide करवाया जाता है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे। तो अगर आपने वो ज्वाइन नहीं किया है तो J O B X P job X P search करके ज्वाइन कर लीजिए, या लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड की गई है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो बस लाइक कर दीजिएगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स आपका पहला क्वेश्चन है कि ईमेल पते के दो भाग कौन से होते हैं। तो फ्रेंड्स ईमेल पते के, ठीक है, ईमेल एड्रेस के दो मुख्य भाग कौन से होते हैं, ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि ईमेल पते के दो भाग कौन से होते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि प्रयोक्ता का नाम और डोमेन नंबर, ठीक है, ईमेल पते के जो दो भाग होते हैं वो होते हैं प्रयोक्ता का नाम और डोमेन नंबर। ठीक है, इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, है ना दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। चलिए दोस्तों अब आपको ले चलते हैं आगे इस वीडियो के अगले प्रश्न की तरफ। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि मोशन पिक्चर क्लिपों को बदलने के लिए किस प्रकार का सॉफ्टवेयर प्रयोग किया जाता है। अच्छा क्वेश्चन है। देखिए जो मोशन पिक्चर्स होते हैं जिनमें कि गति होती है ना, जो, जो जी I F इनका फॉर्मेट होता है, ठीक है, जो इस टाइप के पिक्चर्स होते हैं, तो इसको जो है इस क्लिप्स को बदलने के लिए किस सॉफ्टवेयर का यूज़ होता है। तो फ्रेंड्स ये आपके ऑप्शंस हैं कि ड्राइंग, वीडियो एडिटिंग, पेंटिंग या कंप्यूटर डिज़ाइन या वेब अथॉरिटिंग। तो बताइए फ्रेंड्स कि अब आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि वीडियो एडिटिंग। इसे इन्हें जो है मोशन पिक्चर्स क्लिप्स को बदलने के लिए वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर का यूज़ होता है, है ना। Option number B is the right answer. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि इंटरनेट के जरिए लोगों से संपर्क करने के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है। तो अच्छा क्वेश्चन है कि इंटरनेट के जरिए लोगों से संपर्क करने के लिए किसका प्रयोग होता है। Email address, domain name, user name, password या सिक्योरिटी लिंक।
तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए यानी कि ईमेल एड्रेस, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। इंटरनेट से के जरिए लोगों से संपर्क करने के लिए ईमेल एड्रेस का यूज़ होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही होगा, ईमेल एड्रेस। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा शब्द नेटवर्क का एक सॉरी निम्न में से कौन सा शब्द नेटवर्कों का सिर्फ एक संग्रह है जिसे एक साथ जोड़ा जा सकता है। तो ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि कि कौन सा शब्द नेटवर्कों का सिर्फ एक संग्रह है जिसे कि एक साथ जोड़ा जा सकता है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ई यानी कि इंटरनेट, कितनी बार इसको डिस्कस किया गया है कि जो है इंटरनेट किसका संग्रह है, नेटवर्कों का संग्रह, यानी कि इसको, इसको जो है नेटवर्कों का नेटवर्क भी बोलते हैं ना, और ये जो है इसको एक साथ जोड़ा जा सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ई बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इंटरनेट। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि फाइलों को ट्रांसफ़र करने और संदेशों को आदान प्रदान करने के लिए किस यूटिलिटी का प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स अब आप लोग बताइए कि फाइलों को ट्रांसफ़र करने और संदेशों को आदान प्रदान करने के लिए किस यूटिलिटी का प्रयोग होता है। आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं और बताइए कि अब आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि फाइलों को ट्रांसफ़र करने और संदेशों को आदान प्रदान करने के लिए किस यूटिलिटी का प्रयोग होता है। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि ईमेल, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। इसमें यूज होता है ईमेल यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मेल का, और इलेक्ट्रॉनिक मेल के जनक कौन है हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि उन एप्लीकेशंस को क्या नाम दिया जाता है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा कि उन एप्लीकेशंस को क्या नाम दिया जाता है जिन जिनमें टेक्स्ट, ध्वनि, ग्राफिक्स, मोशन, वीडियो और या एनिमेशंस का मिश्रण होता है। तो अच्छा क्वेश्चन है, बताइए कि उन एप्लीकेशंस को क्या नाम देते हैं जिसमें कि टेक्स्ट भी हो, साउंड भी हो, ग्राफिक्स भी हो, मोशन वीडियोस भी हो और एनिमेशंस भी हो, बताइए। तो फ्रेंड्स इसमें उनको बोलते हैं मल्टीमीडिया, है ना, मल्टीमीडिया, इसमें सब कुछ होता है ना, मल्टी, तो मल्टीमीडिया उनको बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही होगा। ठीक है दोस्तों, option number D is the right answer. चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो साथियों आपका अगला प्रश्न है कि किसी डॉक्यूमेंट की डैश का अर्थ है, तो किसी डॉक्यूमेंट की डैश का अर्थ है कि फाइल किसी दूसरे कंप्यूटर से आपके कंप्यूटर में ट्रांसफ़र हो रही है। इतना घुमा देते हैं क्वेश्चन कि आप लोग ही कंफ्यूज हो जाए, है ना। इसमें आपसे सिंपल सा पूछा गया है कि किसी किसी दूसरे कंप्यूटर से आपके कंप्यूटर में हो रही जो है फाइल ट्रांस फाइल ट्रांसफरिंग को क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें सिंपल सा आंसर है, इसको हम बोलते हैं एक्सेसिंग। ठीक है, इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, यानी कि किसी डॉक्यूमेंट की एक्सेसिंग का यह अर्थ है कि किसी फाइल दूसरे कंप्यूटर से आपके कंप्यूटर में ट्रांसफ़र हो जाती है। Option number C is the right answer. देखिए अगर हम कोई भी फाइल अपने गूगल जो है ड्राइव पे अपलोड करते हैं, ठीक है, और उसमें एक ऑप्शन आता है, जब आप उस पर राइट क्लिक करेंगे तो उसमें आपको ऑप्शन मिलता है लिंक शेयरिंग का, और जब आप वो लिंक शेयर करेंगे तो उसमें आप आपसे जो है उसमें आपको एक्सेस देना होगा जिसको आप शेयर करेंगे। अगर आप एक्सेस नहीं देते हैं तो वो फाइल तो उसमें शो करेगी, लेकिन वो चलेगी नहीं, ट्रांसफ़र नहीं होगी, ठीक है। इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, एक्सेसिंग। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड अगला तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है कि यूआरएल क्या होता है। फ्रेंड अब आपको बताना है कि यूआरएल क्या होता है। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इसका फुल फॉर्म होता है, और ये होता क्या है ये आप लोग बताइए। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब पर डॉक्यूमेंट या पेज का एड्रेस, जो यूआरएल होता है वो वर्ल्ड वाइड यानी कि डब्ल्यू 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 पेज पर डॉक्यूमेंट का पेज या एड्रेस होता है। कौन? URL. Option number C is the right answer of this question. Clear friends, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा ईमेल का भाग नहीं हो सकता है। तो फ्रेंड्स बताना है आपको कि निम्न में से कौन सा ईमेल का भाग नहीं हो सकता है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि स्पेस, तो ये जो है ईमेल का भाग नहीं होता। देखिए इस ईमेल में कोई भी स्पेस नहीं होता है। अपनी ईमेल आईडी देखिए, इसमें आपको कोई भी स्पेस नहीं मिलेगा। जैसे कि मेरी ईमेल आईडी है, मैं बता नहीं सकता हूँ, ठीक है, बताऊँगा, जरूर बताऊँगा, बस आप लोग सपोर्ट कीजिए। जिस दिन मुझे संख्या लगेगी सौ से ऊपर, पचास से ऊपर, उसी दिन मैं आपके साथ में अपनी ईमेल आईडी, अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो इस हमने अपने जीमेल आईडी में स्पेस में सॉरी इसमें स्पेस का यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। इसमें option number C is the right answer, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि यूआरएल में निम्न में से कौन सा अवश्य होना चाहिए। तो यूआरएल में कौन सा होना चाहिए, मतलब कौन सा जरूरी होना चाहिए। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई यानी कि protocol identifier W W W dot और विशिष्ट रजिस्टर्ड डोमेन नेम, ये जो है यूआरएल में जरूर होना चाहिए, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि ईमेल अटैचमेंट क्या होता है। तो दोस्तों अब आपको बताना है कि ईमेल अटैचमेंट क्या होता है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि दूसरे प्रोग्राम का एक अलग डॉक्यूमेंट जो ईमेल मैसेज के साथ भेजा जाता है। ईमेल अटैचमेंट वही होता है कि जो दूसरे प्रोग्राम का एक अलग डॉक्यूमेंट होता है लेकिन उसको मैसेज ईमेल के साथ भेजते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, दूसरे प्रोग्राम का एक अलग डॉक्यूमेंट जो ईमेल मैसेज के साथ भेजा जाता है, ठीक है, ये होता है ईमेल अटैचमेंट, ठीक है। Option number B is the right answer.
तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि वेब पर इंफॉर्मेशन लोकेट करने के लिए यूज़रों की सहायता करने वाले विशेषीकृत कार्यक्रमों को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स आप बताइए कि वेब पर इंफॉर्मेशन लोकेट करने के लिए यूज़रों की सहायता करने वाले विशेषिक जो है कार्यक्रम जो फंक्शंस होते हैं तो इनको क्या बोलते हैं? तो ये आपके ऑप्शंस हैं और अब बताइए कि अब आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड देखिए, जो वेब पर इंफॉर्मेशन लोकेट करते हैं, ठीक है, तो इन फंक्शंस को बोलते हैं हम लोग सर्च इंजन, ठीक है, इंजन ही सर्च इंजन होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ई आपका इसमें सही होगा, ठीक है, सर्च इंजन। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफ़ी पॉपुलर रहा है और इजी है कि जंक ईमेल को भी कहते हैं। तो जो जो जंक ईमेल्स होते हैं तो इनको और क्या बोला जाता है? तो फ्रेंड्स सिंपल सा क्वेश्चन है और, और अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ई यानी कि स्पैम, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। तो जंक ईमेल्स को स्पैम भी बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ई आपका इसमें सही होगा। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि आपके कंप्यूटर के डाटा को नष्ट करने वाला प्रोग्राम जो दूसरे कंप्यूटरों को इन्फेक्ट करने के लिए ट्रैवल कर सकता है उसे क्या कहते हैं? तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है और बताइए कि, कि आपके कंप्यूटर के डाटा को नष्ट करने वाला प्रोग्राम जो दूसरे कंप्यूटरों को इन्फेक्ट करने के लिए ट्रैवल कर सकता है तो उसे क्या कहेंगे? तो फ्रेंड्स इसे कह, कहेंगे वायरस, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसमें सही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि वायरस। ये हमारे कंप्यूटर के डाटा को डिस्ट्रॉय कर सकता है और ये एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ट्रैवल भी कर सकता है। Option number D is the right answer. Clear friends, चलिए दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि यू आर एल, ठीक है, यानी कि W W W dot A B C D dot com में डॉट कॉम क्या सूचित करता है? देखिए जब किसी यू आर एल में ये जो डॉट कॉम वर्ड होता है ये क्या सूचित करता है, क्या इंडिकेट करता है कि ये किस प्रकार की वेबसाइट है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ये जो है सूचित करता है कॉमर्शियल, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसमें सही होगा। Dot com commercial, dot G O V governmental, dot in जो है होती हैं प्राइवेट होती हैं, ठीक है, और डॉट ओ आर जी ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित होती हैं, ऐसे भी पूछ लेता है, याद रखिएगा। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि डॉस किसी भी आंकड़े को डिस्क से निकाल नहीं सकता। डॉस यानी कि डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम किसी भी आंकड़े को डिस्क से निकाल नहीं सकता यदि कंप्यूटर वायरस कंप्यूटर की डैश को ख़राब कर देता है। तो मान लो अगर, चलिए इस क्वेश्चन को हम सीधा आंसर के साथ डिस्कस करते हैं, सब समझ जाएंगे आप लोग। देखिए फ्रेंड्स, अगर कंप्यूटर में जो वायरस होते हैं, अगर कंप्यूटर वायरस फाइल जो है फाइल एकोलोकेशन टेबल को ख़राब भी कर देता है, फिर भी जो हमारा डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो हमारे जितना भी डेटा है उसको डिस्क से नहीं निकाल सकता, ठीक है। अगर computer virus file allocation table को भी ख़राब कर दे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। Option number A is the right answer. Clear friends, चलिए आपका अगला प्रश्न है कि जब किसी एच टी एम एल पृष्ठ पर जो है कतिपय पाठ पर माउस को रखा जाता है तो यह इस आकार में परिवर्तित हो जाता है, तो ऐसे पार्ट को क्या कहते हैं? देखिए फ्रेंड, जब किसी हाइपरटेक्स्ट जो है मतलब जो है किसी एच टी एम एल पे हम लोग माउस के कर्सर को ले जाते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे हाथ जैसा कर्सर बन जाता है या इस टाइप का भी कर्सर बन जाता है। तो ऐसे पेज को क्या बोलते हैं जिसपे कि ऐसा हमारा माउस इसमें कन्वर्ट हो जाता है। तो फ्रेंड देखिए, इससे हम बोलते हैं हाइपरलिंक्स। ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस भी किया है। इसमें या तो इस तरह के बन जाएगा या तो हमारे हाथ का जो पंजा होता है ना वैसा बन जाता है। तो ये कैसा होता है, ये इस सिचुएशन में होता है जब कोई हाइपरलिंक हो, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा वेब ब्राउज़र के लिए एक उदाहरण है? तो ओपेरा, स्टारवर्क्स, गूगल ऐप्स या ओडिला। तो इनमें से कौन सा जो है एक वेब ब्राउज़र के लिए उदाहरण है, बताइए। तो फ्रेंड्स काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था जो हमारा ओपेरा है, ठीक है। ओपेरा आप लोगों ने यूज़ भी किया होगा इसको। तो जो ये ओपेरा है ये वेब ब्राउज़र का उदाहरण है, कि ठीक है। ओपेरा हो गया, यूसी ब्राउज़र हो गया, क्रोम हो गया, ये सब किसके हैं, वेब ब्राउज़र के उदाहरण, ठीक है। Option number A is the right answer. तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि वेब पेज पर दिखने वाले डैश को क्लिक किया जाए तो दूसरा डॉक्यूमेंट खुलता है। तो वेब पेज पर दिखने वाले जो है में जो है किसे पर क्लिक किया जाए जो कि दूसरा डॉक्यूमेंट शो करता है, बताइए आप लोग। एंकर, यूआरएल, हाइपरलिंक, रेफरेंस या हेडिंग। तो किस पे क्लिक करें कि दूसरा डॉक्यूमेंट खुल जाए? तो फ्रेंड्स ये क्लिक करेंगे हम हाइपरलिंक्स पे, ठीक है। अगर हम हाइपरलिंक्स पे क्लिक करेंगे तो दूसरा डॉक्यूमेंट खुल जाएगा। Option number C is the right answer, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर हैकर है। तो आप लोग बताइए कि कंप्यूटर हैकर क्या है, ठीक है, कि कंप्यूटर हैकर क्या है। तो फ्रेंड्स ये रहे आपके ऑप्शंस और अब बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि कंप्यूटर हैकर क्या है। SSC का क्वेश्चन है 2013 का। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत लाभ के दूषित इरादों से कंप्यूटर सुरक्षा का पालन नहीं करता है, यानी कि व्यक्तिगत लाभ के लिए जो कंप्यूटर की जो सिक्योरिटीज़ होती हैं उनको फॉलो नहीं करता है, उसे बोलते हैं हैकर, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका सही होगा। Clear friends, option number B is the right answer. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करके जाएँ। प्लीज़ फ्रेंड्स सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। और मिलते हैं आपसे आठ बजे SSC class में। फ्रेंड आज की वीडियो में हम जनगणना से संबंधित कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ SSC और ntpc वाले भी वीडियो जरूर देखें। तो फ्रेंड ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care friends.